नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे दोस्तों। आ गया है आपका होस्ट एंड दोस्त ankit avasthi लेकर के ताजा तरीन सवाल जो कि बने हैं कल रात तक की सुर्खियों से। आपको याद है आज से लगभग आठ महीने पहले हमने एक सेशन किया था। इन्फोसिस के चेयरमैन थे नारायण मूर्ति, थे क्या हैं, ऋषि भैया के जो ससुर हैं, उन्होंने बयान दिया था। क्या बयान दिया था कि भारतीयों को सत्तर घंटे एक हफ्ते में काम करना चाहिए। देश में बड़ी प्रतिक्रिया हुई थी कि सर सत्तर घंटे कोई काम कैसे कर सकता है। कोई बात नहीं, आज हम इसी बात पर चर्चा करने वाले हैं क्योंकि सत्तर घंटे काम आदमी तो छोड़ो ROBOT नहीं कर पा रहा है और ROBOT सुसाइड कर ले रहा है, ROBOT खुद मर जा रहा है। हम चर्चा कर रहे हैं एक ऐसे देश की जहां पर हर दस में से एक आदमी, आदमी कहिए या दस में से एक वर्कर ROBOT है, और इस ROBOT की ही कहानी को आज के सेशन में हम समझा रहे हैं। साथियों, दुनिया में विकसित राष्ट्रों का एक समूह है जिसे ओईसीडी कहते हैं, organisation for economic cooperation and development. OECD जिसका मुख्यालय पेरिस में है, यह वही ओईसीडी है जिसके द्वारा एफएटीएफ यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स बनाई जाती है, जिसके द्वारा ग्रे लिस्ट, ब्लैक लिस्ट किया जाता है कंट्रीज को। अड़तीस कंट्रीज का मेंबर नेशंस की कंट्री है जिसमें म, म, का समूह है जिसमें विकसित राष्ट्र शामिल होते हैं। उनमें से एक विकसित राष्ट्र SOUTH KOREA है। आज उसकी खबर है क्योंकि वहां के एक मशीन ROBOT ने थक कर के जान दे दी है। कहते हैं कि मशीनें कभी थकती नहीं हैं। कुछ लोग जब थकते नहीं हैं तो उन्हें मशीन की उपमा दी जाती है, अबे मशीन हो क्या यार, थकते ही नहीं हो। लेकिन हाल ही में कुछ ऐसा ही हुआ है। SOUTH KOREA जहां पर ROBOT के द्वारा लेके सर्जरी से लेके प्लांटेशन से बहुत सारे स्टिचेस से मशीनरी कामों से सारे काम कराए जा रहे थे, आज सुर्खी कुछ इस तरह से बनती है कि South Korea sees its first robot suicide, here is what caused it. South Korea के अंदर ROBOT सुसाइड कर लेता है। यह खबर बेहद जानने योग्य तब हो जाती है जहां एक और हम चर्चा कर रहे हैं मशीन की आत्महत्या की, जो कि पता नहीं है नहीं है, मशीनी खराबी है जो भी है। लेकिन इसके साथ साथ एक बहुत बड़ा पॉइंट यहां पर रेज यह होता है कि वर्क प्रेशर कितना उचित है और कितना वर्क प्रेशर विकसित राष्ट्रों में दिया जा रहा है, SOUTH KOREA के क्या हालात हैं और उस हालात को देखकर हम अपने आप को कहां पाते हैं। खबर बिल्कुल इसी प्रकार से है कि first time in recorded history robot commit suicide in South Korea as it was made to do a lot of work. क्या है कहानी, विस्तार से समझते हैं। असल में साथियों कहानी निकलकर आती है कि दक्षिण कोरिया के अंदर एक ROBOT को, जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के काम पर काम कर रहा था, उसने अपने आप को साढ़े छह फुट ऊंची सीढ़ियों से नीचे गिरा दिया और साढ़े छह फुट ऊंची सीढ़ियों से नीचे गिराकर कुछ इस तरह से धड़ाम हुआ पाया। कहा गया कि ये जो ROBOT है गिरने से पहले बहुत तेजी से अपने अपने जगह पर गोल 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 घूमने लगा और घूम करके फ्रस्ट्रेट होकर के जाकर सीढ़ियों से नीचे कूद पड़ा।
हो सकता है शॉर्ट सर्किट हो गया हो, हो सकता है कुछ और हो गया हो, लेकिन कंपनी वालों ने भाई साहब फुटेज खाने के लिए इसको सुसाइड नाम दे दिया, क्योंकि हर आदमी इसकी चर्चा तो करेगा, कम से कम ये तो समझेगा कि हाँ देखो SOUTH KOREA में इतने ROBOT चलते हैं, कौन सी कंपनी है, क्या कुछ है, सब बातें लोग चर्चा में लेकर आएंगे। बिल्कुल कुछ ऐसा ही यहां पर हुआ है साथियों। हुआ क्या है तो मैं आपको यहां पर पड़ा हुआ ROBOT दिखा रहा हूं, लेकिन उससे पहले मैं आपको लिफ्ट के बगल में खड़ा हुआ ROBOT दिखा रहा हूं। आप लोगों ने कभी सरकारी कार्यालयों में या प्राइवेट कार्यालयों में लोगों को काम करते देखा हो तो आप अक्सर देखेंगे कि एक बाबू की टेबल पर कोई सामान रखा है, वो बाबू एक साथ में स्टाफ को, सब स्टाफ को बोलकर कहते हैं कि भैया जाकर उन उस टेबल पर यह फाइल पकड़ा के चले आइए। एक भैया होते हैं जो इधर से उधर टेबल पर घूम रहे होते हैं। ऑफिस स्टाफ होता है, वो सपोर्टिव स्टाफ होता है, मदद के लिए स्टाफ को रखा जाता है। भारत में अक्सर आपने इस तरह की व्यवस्थाएं देखी होंगी, लेकिन जिस देश में पॉपुलेशन बड़ी कम हो, पैसा बहुत अधिक हो, तो वहां पर इसी काम को करने के लिए एक ROBOT को कार्य दिया हुआ था। बाकायदा ये ROBOT अपने पास प्रॉपर आईडी कार्ड पहनता था। आप जिस जगह फाइल भिजवाना चाहें इस ROBOT पर फाइल रखें, उसका नंबर डाल दें, वहां पर ले जाकर यह फाइल पहुंचा देगा। यानी कि इस ROBOT का काम बहुत ही स्पेसिफिक था, फाइलों को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने का, और अपने काम को यह बखूबी निभा रहा था। और तो और लिफ्ट को खोलना, बंद करना, सीढ़ी से मतलब लिफ्ट से आना जाना, ये सब काम बहुत अच्छे से कर लिया करता था। लेकिन बेचारे से इतना <laughs> काम करवाया कि शॉर्ट सर्किट मार गया और मार करके सीढ़ी के पास पहुंचा, गोल गोल घूमा और धाम से जाके नीचे गिर गया। लोग कह रहे हैं देखिए सुसाइड कर लिया है। हाँ, हो सकता है कि वैज्ञानिक इस बात को सुसाइड नाम दे रहे हों, मुझे तो ये कोई टेक्निकल फेलियर लगता है, लेकिन फिर भी अगर ऐसी चर्चा भी है तो लोगों ने इस बहाने अपनी तरफ ध्यान आकर्षित कर लिया है कि काम बहुत करवाया जा रहा है SOUTH KOREA में। इसीलिए आप जहां तहां खबर देख रहे हैं कि ये जाकर टूट पड़ा, गिर पड़ा, मर पड़ा। बेयर रोबोटिक्स नाम का कोई अमेरिकी कंपनी है, उसका बनाया हुआ यह ROBOT था जो कि ब्रिटे, आ, SOUTH KOREA के अंदर काम कर रहा था, और इसका काम जो था वो सूचनाओं को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना था। ऐसी चीजें कहा जा रहा है कि ये अपने आप को ROBOT को बोझ बोझ तले ना देख करके ऐसा कर पाया। ठीक है, दक्षिण कोरिया में सात गुना ज्यादा ROBOT वर्कर्स हैं बाकी दुनिया से, यानी दस में से अगर एक वर्कर यहां पर ROBOT है तो अपने आप में यह बड़ा सवाल है कि दुनिया में कितने ROBOT हैं। तो दुनिया के औसत से सात गुना ज्यादा ROBOT दक्षिण कोरिया में यूज किए जाते हैं। दक्षिण कोरिया कहाँ है मैप पर अगर आप देखें तो चाइना के उत्तर में येलो सी को पार करके जापान के पश्चिम में, सॉरी चाइना के पूर्व में और जापान के पश्चिम में स्थित देश SOUTH KOREA है। यहाँ की जो पॉपुलेशन के आंकड़े हैं वो लगभग पांच करोड़ के आसपास हैं, लेकिन यहाँ की पॉपुलेशन लगातार गिर रही है। विकसित राष्ट्र होने के नाम पर टोटल फर्टिलिटी रेट कम होते होते यहाँ की पॉपुलेशन में लगातार गिरावट देखी जा रही है, क्योंकि यहाँ पर वर्किंग क्लास लगातार बढ़ रहा है, वर्क प्रेशर बढ़ रहा है और ऐसी स्थिति में जनसंख्या वृद्धि रुकी हुई है। ऐसी स्थिति में SOUTH KOREA के अंदर लोगों को अगर मान लीजिए बच्चा अगर पैदा करना है तो उन्हें पिचहत्तर हजार डॉलर तक का इंसेंटिव दिया जाता है कि आप काम छोड़िए और जाकर के अपना बेबी प्लान कीजिए। लेकिन फिर भी लोग वर्क फोर्स में इतने बिजी हैं कि वो अपने आप को समय ना देते हुए काम के लिए चले जा रहे हैं।
इसी के चलते यहां पर वर्कर्स में ROBOT की फौज को भर्ती किया गया, क्योंकि इंसान तो अब बचेगा नहीं। ऐसी स्थिति में यहां पर काम का प्रेशर इतना बढ़ता है कि 69 पर वीक के औसत से यहां पर लोग पर हफ्ते काम कर रहे हैं। हालांकि वर्तमान में बावन घंटे ही यहां पर अधिकृत टाइम है लोगों के काम करने का, लेकिन कहा गया है कि कुछ कंपनियों ने हाल ही में अपने यहां पर वर्किंग आवर्स 69 पहुंचा दिए हैं। इसके चलते यहां पर बहुत सारे लोग स्ट्राइक पर चले गए। सैमसंग जो कि यहां का बड़ा ब्रांड है, वहां के कर्मचारियों ने प्रोटेस्ट दर्ज कराते हुए वो एक मतलब प्रोटेस्ट दर्ज कराते हुए काम से छुट्टी ले ली कि नहीं साहब हम नहीं आ पाएंगे। अमेरिका समेत दुनिया के जो विकसित राष्ट्र हैं उनमें SOUTH KOREA उन देशों में शुमार है जो कि वर्क के, वर्क करने पर पैसा बहुत बढ़िया देता है, लेकिन उसके बावजूद भी यहां पर प्रोडक्टिविटी अच्छी नहीं आ रही है। उसके पीछे एक्सेस वर्क प्रेशर को बताया जा रहा है। कहा जा रहा है कि यहां पर वर्क कल्चर में काम का बढ़ जाना और स्ट्रेस की वजह से लोगों का बर्नआउट हो जाना, काम में ध्यान ना दे पाना, इसकी वजह से SOUTH KOREA वर्तमान में प्रोडक्टिविटी में बड़ी गिरावट देख रहा है। इसी वजह से यहां पर कंपनीज जो हैं वो ROBOT को काम करने के लिए ले रही हैं। लेकिन अब बड़ा सवाल ये निकल कर आता है कि SOUTH KOREA जैसा देश जो कि विकसित राष्ट्र है, हर तरह की चीजों को जानता है, समझता है, परखता है, ऐसी स्थिति में मशीनें तक अगर काम के चलते सुसाइड कर रही हैं तो ये होने के लिए चाहे एक फ्रेजल वर्ब की तरह से यूज किया गया वाक्य हो कि देखो कितना काम है कि मशीन तक गिर जा रही हैं, लेकिन ये मेरी नजर में अगर देखा जाए तो ये उन वर्कर्स के द्वारा फैलाया गया एक मैसेज भी हो सकता है, भाई मशीन गिरी सो गिरी, लेकिन लोगों के बीच में एक चर्चा इस बात की छेड़ने का तरीका भी हो सकता है कि देखो SOUTH KOREA में लोगों से कितना काम कराया जा रहा है, जब लोग इस तरह से काम करके थक चुके हैं मशीनों का क्या हाल होगा, इस तरह से इसको एग्जरेट करने के लिए लिया जा रहा है। लेकिन कुल मिलाकर बात इतना है कि अल्टीमेटली दुनिया में एक जो नई बहस छिड़ी हुई है कि एक हफ्ते में सत्तर घंटे काम करना चाहिए, उस बहस को इस तरह की घटनाएं काफी ज्यादा चुनौती देती हैं, क्योंकि विकसित राष्ट्र के लोग नहीं चाहते कि लोग इतने घंटे काम करें, क्योंकि उनकी प्रोडक्टिविटी में गिरावट आती है। ठीक है, तो उम्मीद है कि आपको इस बहाने काफी सारी बातें समझ में आ गई होंगी। बाकी इस विषय पर आपकी क्या राय है जरूर कमेंट बॉक्स के अंदर रखिएगा। हाँ जी।